Hi guys, very good morning to all of you. मैं CA Rahul Garg स्वागत करता हूं आप सब बच्चों का इस वीडियो में। जैसे कि हमने देखा CA इंस्टीट्यूट ने कल CA फाउंडेशन और CA फाइनल के रिजल्ट्स जो है घोषित किए। हमेशा से रिजल्ट का डे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट डे रहता है, मैं बखूबी समझता हूं क्योंकि मैं भी इसी दौर से गुजरा हूं और उसके बाद इतने सारे ईयर्स में बहुत सारे स्टूडेंट से सम्मिलित रहा हूं। वहीं कुछ स्टूडेंट्स बहुत खुश हुए क्योंकि उन्होंने अपने इस लेवल को क्लियर किया, तो वहीं कुछ स्टूडेंट्स हैं जो कि इस बार थोड़ा सा अनफॉर्चुनेट रहे। दोनों ही तरह के स्टूडेंट्स की मैं बात इस वीडियो के अंदर करूंगा। सबसे पहले जो बच्चे <coughs> क्लियर हो गए, मतलब या तो CA फाउंडेशन आपने क्लियर किया या फिर CA फाइनल का एग्जाम आपने क्लियर किया, सब बच्चों को बहुत बहुत बधाई देना चाहता हूं मेरी तरफ से और पूरी RSA की टीम की तरफ से। बहुत ही बड़ी अचीवमेंट आपने हासिल की है। CA फाइनल वाले स्टूडेंट्स के लिए कहूं तो एक तरह से बहुत खुश हैं कि हाँ, हमने अपना जो ये कोर्स था, जब एंटर होते हैं तो बहुत सारी मन के अंदर आकांक्षाएं होती हैं, बहुत सारी एंग्जाइटी होती है, तो उसको फाइनली हमने हर्डल को पार किया और अब एक नई जिंदगी, सुनहरी जिंदगी हम सबका जो है इंतजार कर रही है। तो इसीलिए मैं कह रहा हूं कि भाई मेरी शुभकामनाएं आप सब बच्चों के साथ हैं। लेकिन हाँ, वहीं साथ ही साथ एज अ रिस्पॉन्सिबल पर्सन आपको <laughs> ये भी ध्यान रखना है कि it's your life and you have to make the best choices. कई बार क्या होता है, हम CA बनने के बाद इतने खुश होते हैं कि हमें या फिर माइंड में क्लैरिटी नहीं होती हमें कि करना क्या है। तो कई बार ऐसा होता है कि तीन चार साल किसी एक जगह पर लगाने के बाद हमें लगता है कि अरे नहीं यार, this is not my interest area, I want to do something else, मतलब किसी और इंडस्ट्री में स्विच होना चाहता हूं, position as a chartered accountant only. <coughs> कई बार बच्चे कंसल्टेंसी में चले जाते हैं, जैसे कि बिग फोर हो गया या फिर बड़ी CA फर्म्स हो गई, लेकिन बाद में उन्हें लगता है नहीं, this is not my cup of tea, I am not liking it, तो I want to switch to some other. दिक्कत कोई नहीं है, बाद में भी स्विच कर सकते हैं, लेकिन हाँ अगर अभी हम सोच सकते हैं अपने इंटरेस्ट एरिया के हिसाब से तो उससे अच्छी बात कोई नहीं हो सकती। अब सवाल उठता है कि सर इंटरेस्ट एरिया का पता कैसे लगाएं? एक तो भाई जब आपने आर्टिकलशिप करी तो कौन से लेवल पर, कौन से फील्ड में ऑडिट करके, टैक्स करके या फिर <coughs> कंप्लायंसेस करके किस जगह पर आपको ज्यादा मजा जो है आता था। टैक्स की बात करूं, क्या प्लानिंग में मजा आता था, कंप्लायंस करने में ज्यादा अच्छा लगता था, ऑडिट में इंटरनल हो गया, स्टैट्यूटरी हो गया, रिस्क एडवाइजरी सर्विसेज हो गया, किस फील्ड में आपको अच्छा लगता था, वहां से कर सकते हैं थोड़ा सा इंटरेस्ट एरिया रिकॉग्नाइज, या फिर आपके जो सीनियर्स हैं इंडस्ट्री में या फिर कंसल्टेंसी में उन लोगों से बात कर सकते हैं कि उनकी दिनचर्या कैसी रहती है, किस प्रकार का वो काम करते हैं, तो आपको वहां से बहुत मदद मिलेगी एंड हम एक अच्छा चॉइस जो है कर पाएंगे। कुछ स्टूडेंट्स ऐसे होंगे जो कहेंगे कि नहीं यार CA करने का मुझे कुछ और as a higher study type करना है या फिर कोई स्पेसिफिक कोर्स करना है so that I can go to the different area all together, तो वो भी आप जो है डेफिनेटली कर सकते हैं। वहीं आती है CA फाउंडेशन वाले स्टूडेंट्स की बात, तो भाई जिन बच्चों ने क्लियर किया welcome to the level two, और जैसा कि मजाक में कहा जाता है तुम लेवल टू में इंटर में आए नहीं हो, तुम्हें लाया गया है, तो वो तो भाई मजाक की बात होगी। लेकिन जिन्होंने भी क्लियर किया welcome to the level number two, that is CA inter, और आप जी तोड़ मेहनत करिए। CA फाउंडेशन जो है बहुत इंपॉर्टेंट लेवल है। कई बार ये कहा जाता है जो बच्चे पास हो जाते हैं तो दूसरे कहते हैं अरे अरे ये तो पहला लेवल था, ये तो कोई भी कर सकता है। भाई कोई भी नहीं कर सकता, ऐसा मत कहो। अगर कोई भी कर सकता होता तो रिजल्ट होता सौ प्रतिशत, जो कि नहीं है, राइट। तो जिन्होंने भी क्लियर किया, आपने मेहनत की है, लगन के साथ पढ़ाई की है, लेकिन लेवल टू में आ गए हैं तो और मेहनत आपको करनी पड़ेगी, जी तोड़ मेहनत करनी पड़ेगी, क्योंकि यहां पर आपका जो हार्डवर्क है वो ज्यादा डिमांडिंग रहेगा। And you have to again make the best of the choices. जैसे कि इंटरमीडिएट में दो ग्रुप हैं, ग्रुप वन ग्रुप टू। अभी it's the very initial basic time to think about कि यार मैं दो ग्रुप दूं या एक ग्रुप दूं, क्योंकि अभी तो कल ही रिजल्ट आया, चौबीस घंटे भी नहीं हुए। लेकिन फिर भी मैं तो हमेशा हर बच्चे को ये कहता हूं एवरीबॉडी हैज द कैपेबिलिटी, तो you should definitely give a sincere try for both the groups, देना चाहिए। लेकिन हाँ, फिर भी अगर किसी को लगे कि भाई मैं दो ग्रुप के लिए बना ही नहीं हूं, वो सिंगल के लिए भी तैयारी कर सकता है। ग्रुप वन और ग्रुप टू के अंदर मैं दो दो सब्जेक्ट पढ़ाता हूं। ग्रुप वन के अंदर accounts और cost और ग्रुप टू के अंदर एडवांस अकाउंट fm eco. तो आप हमारी वेबसाइट ca rahul garg dot com पर जाकर जो है इन कोर्सेज को सब्सक्राइब कर सकते हैं। और इनके अलावा लास्ट मंथ में हमने पूरे भारत में से जो सबसे दिग्गज फैकल्टीज हैं उनको भी अपने साथ जोड़ा है, तो वह भी फैकल्टीज आपको हमारी वेबसाइट पर मिल जाएंगे। यानी कि आप पूरे का पूरा कॉम्बो ग्रुप वन का ग्रुप टू का हमारी वेबसाइट से जो है ले सकते हैं। कुछ बच्चे पूछना चाह रहे होंगे सर कोई डिस्काउंट वगैरह आएगा क्या? बिल्कुल <coughs> विद इन सेवन डेज हम डिस्काउंट लॉन्च करेंगे। हमेशा हम रिजल्ट के टाइम पर ऐसा करते हैं सो that स्टूडेंट्स जो कि क्लियर नहीं हो पाए वो वापस से फास्ट ट्रैक कोर्स एक्सेट्रा लेते हैं, और जो बच्चे क्लियर हो गए तो उन्हें थोड़ा सा और जो है मोटिवेटेड जो है वो फील करे कि ठीक है ये अकेडमी भी हमारे साथ है, हमें डिस्काउंट दे रहे हैं और हम इस तरह से साथ में मिलके जो है अपने इस लक्ष्य को पाएंगे। वहीं जो स्टूडेंट्स क्लियर नहीं कर पाए, ऐसा नहीं है कि हम क्लियर नहीं कर सकते, ऐसा बिल्कुल नहीं है कि हम क्लियर नहीं कर सकते, हम सबके अंदर वो कैपेबिलिटी है that yes we can do. लेकिन कई बार लक, समय और थोड़ा सा मेहनत हमारा सही नहीं रहता। कितने सारे स्टूडेंट्स को मैं जानता हूं जो पिछले काफी सालों से काफी अटेम्प्ट से लगे रहे थे सीए फाइनल में, लेकिन yesterday result came as a blessing to them, तो वो सब पास हो गए। मतलब समय, जैसा मैंने कहा, समय, आपकी मेहनत और थोड़ा सा लक, अगर ये तीनों चीज मिल जाए तो हम डेफिनेटली आगे बढ़ सकते हैं। वहीं कुछ बच्चे जो सीए फाउंडेशन में क्लियर नहीं हो पाए, तो ऐसा ना सोचे कि यार मैं तो लेवल वन में ही फेल हो गया तो क्या मैं आगे पढ़ नहीं सकता। जी नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। चाहे मैं खुद रैंक होल्डर हूं, लेकिन मैं फिर भी ये कहता हूं कि भाई अगर आप इस कोर्स को सिर्फ अंत तक यानी कि फाइनल को क्लियर भी कर लेते हैं, irrespective of your age, irrespective of the rank, irrespective of the attempt, still you are a chartered accountant. तो बस हमें जो है एम करना है उन दो वर्ड्स की तरफ कि भाई हमें सीए करनी है, रास्ते में रुकावटें जितनी भी आती जाएं कोई दिक्कत नहीं है। और यार ये वो कोई ग्रेजुएशन का एग्जाम थोड़ी है कि हंड्रेड में से नाइंटी फाइव पास होंगे और सिर्फ फाइव पास नहीं होंगे। यहां सिस्टम थोड़ा उल्टा चलता है, पंद्रह बीस परसेंट पास होंगे, बाकी पास नहीं होंगे। तो जो बाकी पास नहीं हुए क्या मतलब उन्होंने पढ़ाई नहीं की? जी नहीं, वो भी अच्छे बच्चे हैं, लेकिन थोड़ा सा एक एक्स्ट्रा पुश जो है हमें देना होगा और हारना नहीं है, हारना नहीं है। जब तक हम खुद से हार ना मान लें तब तक हमें कोई हरा नहीं सकता। जब तक हम खुद से हार ना मान लें तब तक हमें कोई हरा नहीं सकता। तो हमें दृढ़ निश्चय करते हुए, प्लानिंग करते हुए आगे बढ़ना है और नेक्स्ट अटेम्प्ट को भेदना है। मेरी ब्लेसिंग्स, पूरी RSA टीम की ब्लेसिंग्स हमेशा आपके साथ बेटा रहेंगी। इसी के साथ मैं आप बच्चों से लेता हूं अलविदा। सब बच्चों को best wishes for the future ahead. और भाई सीए इंटर वाले बच्चे थोड़ा दिन और इंतजार करें, आपका रिजल्ट भी आने वाला है। Bye bye.